हेलो एवरीवन, मैं Kimi Rathore, आज की बेस्ट रेसिपी में आपका स्वागत है। Navratri special में आज की रेसिपी में हम आप लोगों के लिए लेके आए हैं बहुत ही आसान तरीके से बनी व्रत वाली मखाना खीर की रेसिपी। व्रत वाली मखाना खीर बनाने के लिए हमने एक बाउल मखाना लिए हैं। जैसे जैसे हमें सामान की ज़रूरत पड़ेगी उस हिसाब से ऐड करते जाएँगे। खीर बनाने के लिए हमने एक लीटर दूध लिया है। खीर बनाने से पहले मखाना को हम रोस्ट करेंगे। कढ़ाई में एक टीस्पून देसी घी ऐड कर देंगे। कढ़ाई में मखाना ऐड कर देंगे। एक मिनट तक चलाते हुए रोस्ट कर लें। दोस्तों, व्रत वाली मखाना खीर तो आप लोगों ने कई तरीके से बनाकर खाई होगी, बट एक बार हमारी रेसिपी को भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा, ये आप लोगों को भी बहुत पसंद आएगी। मीडियम आंच पर मखाना को रोस्ट करते हुए एक मिनट हो गया है, मखाना अच्छे से रोस्ट हो गए हैं। अब हम इनको खड़बट्टे में डाल देंगे और दरदरा कूट लेंगे। इस तरह से हमने मखाना को दरदरा कूट लिया है। अब हम इनको साइड में रख देंगे और दूध गर्म करेंगे। गैस की आंच तेज कर देंगे और दूध में एक उबाल आने देंगे। दोस्तों, यदि आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। हमें तेज आंच पर दूध को पकाते हुए तीन से चार मिनट हो गए हैं। दूध में अच्छे से उबाल आ गया है। अब हम इसमें दरदरे कुटे हुए मखाना ऐड कर देंगे। मखाना को भी दूध में अच्छे से मिला देंगे। हमने मखाना को दूध में अच्छे से मिला दिया है। गैस की आंच मीडियम कर देंगे और मखाना को दूध के साथ तीन से चार मिनट तक पकाएँगे और बीच बीच में चलाते रहेंगे। हमें मीडियम आंच पर दूध के साथ मखाना को पकाते हुए तीन से चार मिनट हो गए हैं। मखाना अच्छे से पक गए हैं। अब इसमें चारोली ऐड कर देंगे, कट की हुई बादाम ऐड कर देंगे, पिस्ता ऐड कर देंगे, नारियल बुरा ऐड कर देंगे। व्रत वाली मखाना खीर बनाने के लिए ड्राई फ्रूट आप लोग अपनी पसंद के और अपने हिसाब से भी ऐड कर सकते हो। सारे ड्राई फ्रूट को अच्छे से मिला देंगे। अब इसमें 50 ग्राम के लगभग चीनी ऐड कर देंगे। फ्लेवर के लिए थोड़ा इलायची पाउडर ऐड कर देंगे। इनको भी अच्छे से मिला देंगे। मखाना खीर को और टेस्टी बनाने के लिए इसमें थोड़े से किशमिश ऐड कर देंगे। गैस की आंच धीमी कर देंगे और खीर को दो मिनट तक पकाएँगे और बीच बीच में चलाते रहेंगे। हमें चीनी ऐड करने के बाद दूध के साथ मखाना को पकाते हुए दो मिनट हो गए हैं। दोस्तों, आप लोग देख सकते हैं मखाना अच्छे से पक गए हैं और दूध थोड़ा गाढ़ा भी हो गया है। मखाना खीर बन गई है। अब हम गैस को बंद कर देंगे और खीर को बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। व्रत वाली स्वादिष्ट मखाना खीर बनकर तैयार है। थोड़े केसर से गार्निश कर देंगे। दोस्तों, यदि आप लोगों को हमारी व्रत वाली मखाना खीर बनाने की रेसिपी पसंद आए तो आप लोग हमें कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा, ताकि हम आप लोगों के लिए हर रोज़ नई नई रेसिपीज़ लाते रहें। कल फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी में। धन्यवाद।